हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Dhiraj Kumar और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं इस क्लास में। आज का हमारा टॉपिक है, देखो क्या लिखा है, machine input output. आपको पता है machine input आउट मतलब input output के मैंने ये स्टार्ट स्टार्ट करा था जब सेशन, तो मैंने इसके ना दो फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास करवाई थी। फर्स्ट क्लास में ट्वेंटी Concepts और सेकंड क्लास में ट्वेंटी, यानी कि मिलाकर फोर्टी मैंने आपको Concepts दिए थे। मतलब किस तरीके से आपके लॉजिक पूछ सकता है, मैक्सिमम यहाँ पर कवर करने की कोशिश करिए। इसके बाद का, क्या करा, देखो थर्ड क्लास से लेके अब तक फोर्टीन क्लासें हो चुकी है। इसमें मैंने आपको तरह तरह के क्वेश्चन कराए हैं, कुछ मैंने अपने तरह के भी क्वेश्चन कराए हैं और कुछ प्रीवियस ईयर के भी करवाए हैं, किस तरीके से आप चेक कर सकोगे प्रीवियस ईयर में किस तरीके से पूछा जा सकता है। देखो आज क्या है, आज मेरे पास एक क्वेश्चन है जो SBI PO 2019 में पूछा गया है, ठीक है। इसको देखते हैं किस तरीके से ये क्वेश्चन है। देखो बढ़ते हैं। देखो क्लास स्टार्ट करने से पहले देखो ये आप, आपको पता ही है, जैसे कि ये पजल चल रही है, आप इस पर मैं सौ से ज़्यादा पजल करवाऊंगा बैंक पी और CLERK के लिए, ये प्री के लिए है सिर्फ। लॉजिकल reasoning के लिए आप ये ज्वाइन कर सकते हो, इधर लॉजिकल reasoning भी चल रही है। अब देखो ये है, देखो क्वेश्चन क्या लिखा है 2019 में जो पूछा गया। देखो हम क्वेश्चन पे चलते हैं सीधा, देखो इसको बड़ा कर लेते हैं थोड़ा। देखो ये इतना ही क्वेश्चन है। हाँ देखो करना क्या होता है इस क्वेश्चन में, आप लोगों को पता है। अब हमारी क्लास नंबर फिफ्टीन है, आप सब लोगों को पता होगा क्या इस तरीके इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। देखो फिर भी मैं बता देता हूँ। ये देखो इनपुट दिया होता है, एक इनपुट से बनता है फर्स्ट स्टेप, ठीक है, फिर इसकी बात खत्म हो जाती है। फिर देखो फर्स्ट स्टेप से बनता है सेकंड, सेकंड से थर्ड, थर्ड से फोर्थ, फोर्थ से फिफ्थ, फिफ्थ से सिक्स्थ, मतलब इस तरीके से चलता रहता है और बताता है कौन सा स्टेप इसमें लास्ट है। देखो यहाँ पर फाइव लिखा है ना, तो देखो नीचे कहीं लिखा हुआ step five is the last step of the above arrangement. देखो इतना होता है। तो ये है ना, ये हमें एक एग्जाम्पल दिया है, मतलब कि एक इनपुट होता है, इनपुट से पहला स्टेप बनाओ, एक लॉजिक पे होगा, कोई भी एक लॉजिक हो सकता है, उसको फॉलो करके फर्स्ट स्टेप बनाया गया। फिर फर्स्ट स्टेप को के लॉजिक को फॉलो करके, मतलब फर्स्ट स्टेप में जो है ना, फर्स्ट स्टेप हमारा अब इनपुट हो गया, इसमें कोई लॉजिक अप्लाई करके मैंने सेकंड बनाया, इस तरीके से बढ़ते रहेंगे और लास्ट स्टेप होता है। तो ये हमें एग्जाम्पल दिया होता है, ठीक है, इसको हमें समझना होता है कि क्या लॉजिक इसमें फर्स्ट में लगा, फिर सेकंड, थर्ड, फिर फोर्थ। तो इतने करने के बाद फिर हमें एक नया इनपुट देता है। देखो जैसे इसने क्वेश्चन में दिया होगा, ये देखो आप, ये रहा, देखो नया इनपुट दे दिया मेरे को, है ना। तो इसी बेसिस पे, मतलब कि जो लॉजिक इसमें फॉलो हुआ है, मतलब इनपुट से फर्स्ट स्टेप बनाया, तो उसी लॉजिक से आप सेम लॉजिक होना चाहिए, फर्स्ट स्टेप बनाओगे, फिर आपका फर्स्ट स्टेप आ जाएगा। इस लॉजिक में जो फर्स्ट से सेकंड बनाया, फर्स्ट से सेकंड, इस तरीके से आप पांच लॉजिक इसके भी बनाओगे, पांच स्टेप इसके बनाओगे। फिर इसके बेसिस पे वो क्वेश्चन पूछेगा, नए जो आपने बनाए हैं ना, इसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछेगा। तो देखो करते हैं क्या, देखो इसको बड़ा कर लेते हैं। ये देखो ये है क्वेश्चन हमारा, ये देखो, देखो जब भी मैंने बताया था, हमने शायद प्रीवियस पता नहीं कौन सी क्लास में, दो तीन क्लास पहले मैंने क्वेश्चन कराया था। देखो जब भी नंबर मेरे बड़े बड़े होते हैं, देखो कितने डिजिट का नंबर है, एक दो तीन चार छः, तो देखो ऐसे क्वेश्चन होते हैं ना, पहले तो मैं गिनता हूँ उसमें कि कहते हैं नंबर कितने, देखो one two three four five six, और इससे मैंने स्टेप वन बनाया है, तो इसी से तो बनाया, तो मैं गिनूंगा कि इसमें कितने नंबर आ रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब कि इन छः नंबरों से छः ही तो बने, कम तो बने नहीं ना, ज़्यादा बने, तो मतलब एक नंबर से एक बनाया होगा। तो देखो ऐसे नंबरों को करने के लिए सबसे अच्छा तरीका होता है, आप चाहे फर्स्ट का क्वेश्चन ले लो या लास्ट का, कुछ भी ले लो, तो मैं इसको देखूंगा, मैं इसको ऑब्जर्वेशन अच्छा होना चाहिए। देखो जब भी क्या कहते हैं नंबर बड़े बड़े होते हैं, उसमें लॉजिक क्या करता है वो, देखो इन क्वेश्चनों को करने के लिए वो डिवाइड मल्टीप्लाई नहीं करता, वो आपके लिए बहुत कठिन पड़ जाएगा और इसका कैलकुलेशन करते करते आपको मतलब पूरा पेपर ही खत्म हो जाएगा, कैलकुलेशन करने में बहुत टाइम लगेगा। तो हम क्या इसके डिजिटों को ऑब्जर्व करते हैं, एक एक डिजिट को देखते हैं और देखता हूँ ये डिजिट कहीं पर रिपीटेड तो नहीं है। मैं मान लेता हूँ इससे यही बना है, मतलब फर्स्ट से फर्स्ट ही बना है, फिलहाल मैंने मान लिया, आगे पीछे हो सकते हैं, मगर देखो हमें कहीं ना कहीं से तो स्टार्ट करना है क्वेश्चन, तो हमारी मजबूरी है, या तो मान लो कि ये इसी से बना है, ये इसी से, जो इसके सामने है वो इसी से बने हैं। तो मैं क्या करूँगा, इससे ये बनाया है, तो मैं देखो मेरे इनपुट इनपुट से आउटपुट बनाया है, तो मैं इसके ना पहला ये इससे यही बनाया, तो मैं क्या करूँगा इसके डिजिट देखूंगा। देखो इसमें रिपीटेड डिजिट होंगे तो मेरे लिए फ़ायदा है, तो शायद कोई अरेंजमेंट हो। देखो थ्री है, देखो थ्री इसने लास्ट में लिख दिया, टू है, टू इधर लिख दिया, ठीक है, टू के बाद देखो वन है, हाँ देखो वन भी इधर लिख दिया, सिक्स इधर लिख दिया, फाइव, मतलब सारे डिजिट रिपीट हो रहे हैं, मतलब इससे नंबर यही बना है, ये मेरा कंफर्म हो गया पूरी तरीके से। अब देखो इसमें देखूंगा मैं, आप सबको रीचेक करना है एक एक करके, क्योंकि आपका मेंस का एग्जाम है और कुछ भी लॉजिक हो सकता है, एक भी अगर गलत हो गया आप एक दो चेक के मत करना। देखो नौ है, इसमें नौ आ गया, छः है छः आ गया, देखो सात इधर आ गया, तीन आ गया, दो में भी, आप सारे चेक कर लो ऐसे जल्दी जल्दी। देखो इधर अगला क्वेश्चन देखते हैं, इससे यही बना होगा, देखो एट है कहीं, ये रहा, टू है ये रहा, फाइव है ये रहा, फोर है, नाइन है, सेवन है। आप इस तरीके से कर लो तो इस तरीके से four six seven five three eight, ये भी रिपीटेड है इसमें सारे, मतलब आप देखोगे ना इस तरीके से कैलकुलेट करोगे, देखोगे सारे रिपीटेड हैं इसके अंदर। तो देखो अब मैं लॉजिक ढूंढने की कोशिश करूँगा, मैंने लास्ट नंबर ले लिया, देखो क्या कर रहा है ये, ये थ्री इधर चले गया, फिर टू इधर चले गया, फिर वन इधर, फिर सिक्स इधर, इस तरीके से इसको भी देखो, ये ना सेवन इधर चले गया लास्ट में, फिर उसके बाद ये, ये आया, फिर फोर आया, फिर टू। तो देखो अगेन आपका इसका लॉजिक ईजी है। इसने क्या करा है, जो नंबर में डिजिट है ना वो क्या करा है, जो मेरा लास्ट डिजिट था उसको फर्स्ट पे लिख दिया, और जो सेकंड फ्रॉम राइट था वो इधर। मतलब कि आपको क्या करना है, जैसे ये है ना, जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ, देखो seven three four two six nine है, तो इससे स्टेप बनाओगे ना तो देखो जो लास्ट वाला डिजिट है वो पहले लिखोगे, फिर मतलब कि रिवर्स में लिख देना है इसको, फिर सिक्स वाले को इधर लिख दोगे, फिर टू को इधर, फोर को इधर, थ्री को इधर, सेवन को इधर। तो मतलब क्या लॉजिक हुआ, जो मेरा फर्स्ट नंबर के डिजिट है लास्ट वाले को फर्स्ट पे लिख दिया, मतलब कि लास्ट मतलब जो फर्स्ट से लास्ट है ना, यहाँ पर देखो फर्स्ट से लास्ट, इसको फिर यहाँ पर ये लास्ट वाले को फर्स्ट पे ले लो, फिर उसके अगले वाले को सेकंड पे, फिर थर्ड पे, फोर्थ पे, मतलब कि इसको यहाँ से इसने इस तरीके का अरेंज कर दिया। तो ये मेरा पहला स्टेप मिल गया। यही देखो सब में लॉजिक होगा, आप चेक कर सकते हो पूरी तरीके से, आपको सारे स्टेप चेक करने हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे सेवन आ गया लास्ट वाला, फिर नाइन आ गया, फिर फोर आ गया, फिर फाइव, फिर फिर टू, फोर, एट। यहाँ पर भी चेक करो तो इस तरीके से ये लॉजिक मिल गया। तो क्या करा, पहले स्टेप बनाने के लिए जो नंबर के डिजिट हैं, लास्ट डिजिट को पहले पर, फिर सेकंड फ्रॉम राइट को सेकंड फ्रॉम लेफ्ट, मतलब कि लेफ्ट से राइट है ना, ये देखो ये लेफ्ट से राइट है, तो इसको कैसे अरेंज कर दिया दिया इसने, इसको राइट से लेफ्ट कर दिया, मतलब जो इसका लेफ्ट में था ना वो सबसे राइट में ले लिया, अरेंज कर दिया इस तरीके से। और मतलब देखो सबसे लेफ्ट वाला सबसे लेफ्ट वाला नहीं, सबसे राइट वाला सबसे लेफ्ट पे आ गया, तो इस तरीके से इसको रिवर्स कर दिया पूरा। तो ये मेरा पहला हो गया। अब मैं क्या करूँगा, देखो अगेन स्टेप वन मेरा बन गया। अब देखो स्टेप टू पे जाऊँगा, ये देखो नंबर काउंट करूँगा कि नंबर बढ़े या घटे तो नहीं है। देखो शायद एक दो तीन छः है, और यहाँ पर देखूँगा छः है, ठीक हो, ठीक है, मतलब छः से छः बन रहे हैं, मतलब एक से एक बन रहा होगा। तो देखो आप अगेन कोई सा भी नंबर ले लो, लास्ट वाला नंबर ले लो, मान लिया मैंने इससे ये बनाया। देखो इस नंबर को करने के लिए वही अगेन नंबर मेरे मतलब नंबर है जो उसमें डिजिट मतलब कि ज़्यादा है, तो मैं इनको ना डिजिट से ही देखूंगा, क्योंकि डिजिट से ही वो ज़्यादातर बनाता है। देखो डिजिट रिपीटेड है, देखो तीन कहीं आ रहा है, देखो ये आ रहा, दो कहीं आ रहा है, दो इधर आ रहा है, एक देखो इधर आ रहा है, कहीं एक है इसमें, देखो इसमें दोबारा करते हैं, नहीं है, देखो इसमें डिजिट रिपीटेड नहीं है। आप इस वाले को चेक कर लो, देखो इसमें नाइन है, इसमें तो नहीं है, तो मतलब ये मेरा लॉजिक फेल होगा। जिस हिसाब से मैं ले रहा था, सोच रहा था उसके सामने नंबर लिया होगा तो लॉजिक फेल होगा। तो देखो जैसे ही लॉजिक फेल होता है तो अब मुझे कहते हैं नंबर अगेन मेरे बड़े हैं, देखो डिवाइड और मल्टीप्लाई करने में तो बहुत टाइम लग जाएगा। आप क्या करो, ये पूरा नंबर देखो कहीं मिल जाए मुझे, देखो फोर फाइव से चालू है, देखो ये नहीं है, ये नहीं है, देखो ये है। अब इसको मैच करो, पूरा नंबर यही है, देखो four five three nine one two, four five three nine one two. देखो अब सेकंड देखो पिचहत्तर वाला इकतीस और सिक्सटी नाइन, सेवेंटी फाइव है कहीं, देखो seventy five thirty one sixty nine. आप इसको देखो सेवेंटी नाइन कहीं है, देखो सेवेंटी नाइन ये है, फिर forty five twenty eight, eighty three fifty seven forty six कहीं है, देखो एट्टी थ्री कहाँ पर है, देखो ये वाला नंबर है, ये वाला देखो एट्टी फाइव से स्टार्ट है, ये है एटी नंबर। अब देखो इन नंबरों को ना देखना है, अब अभी आपको इस पर नहीं जाना, मैंने देख लिया कि नंबर आगे पीछे लिखे हुए हैं सारे, मतलब कि पूरे नंबर लिए हैं, डिजिट का खेल नहीं है, इससे इससे ये नंबर नहीं बना, मतलब ये नंबर उठा के यहाँ रख दिया, फिर कोई नंबर उठा के यहाँ। अब इनको देखो, इनको मतलब स्टेप टू को आप देखो अच्छी तरह से, देखो पैंतालीस से स्टार्ट है, पिचहत्तर से, सेवेंटी नाइन से, एट्टी थ्री से, एट्टी, आप देखोगे ये सारे के सारे जो नंबर चल रहे हैं, नंबर की बात कर रहा हूँ, पूरा नंबर, नंबर का मतलब पूरा होता है, डिजिट की नहीं कर रहा, वो इंक्रीजिंग में है। तो अब मेरे को स्टेप ईजिली मिल गया। तो क्या करता है ये, इस फर्स्ट स्टेप से सेकंड में जाने के लिए नंबरों को, नंबर की बात कर रहा हूँ, डिजिट नहीं, नंबरों को इंक्रीजिंग में ले लिया। इंक्रीजिंग का नंबर है मतलब है जो सबसे छोटा नंबर है वो पहले आएगा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, सबसे बड़ा एंड में। तो अगेन देखो देखने में बड़ा क्वेश्चन था, मगर अभी तक दोनों के दोनों स्टेप मेरे इसके ईजी थे। अब देखो मेरा दो स्टेप हो गया है, आपको ये स्टेप अप्लाई कर देना या आप इसको लिख लेना कहीं। देखो स्टेप टू से स्टेप थर्ड पे जाऊँगा तो अगेन मैं क्या करूँगा, वही लॉजिक करूँगा। देखो नंबर बड़े हैं तो मैंने सोचूंगा कि डिजिट से ही शायद खेला हो, मतलब कि ये इसी की में डिजिट अगर रिपीट हो रहे हैं तो फिर शायद मैं कुछ लॉजिक लगाने की कोशिश करूँगा। देखो नाइन है, नाइन देखो यहाँ ले लिया, सिक्स देखो है इसमें, हाँ है, टू भी है, ये रहा टू, फोर भी है, थ्री भी है, सेवन, मतलब सारे रिपीट हो रहे हैं, मगर मैं क्रॉस वेरीफाई सबको चेक करूँगा कि करके आपको सबको करना है। चार है देखो यहाँ पर आ गया, दो भी दे रखा है, नौ भी दे रखा है, तीन भी, पाँच, चार और पाँच। इसको देख लो, ये देखो इससे ये नंबर ही बना हुआ, मान लिया मैंने सेवन है, देखो ये रहा। इस तरीके से सारे चेक कर लेना, ये सारे मतलब इन्हीं के नंबर है। आपने जब इसको पूरा चेक कर लिया, अब आप देखो उसमें लॉजिक लगाओ, इससे यही बना है, ठीक है। अब आपको देखना है, देखो इसमें देखो पहले four five three nine one two आ रहा है, पर इसमें one three five nine two आ रहा है। तो आप देखो इसके अंदर कोई ना कोई लॉजिक जरूर होगा। देखो मैंने जैसे ही देखा, ये देखो सबसे छोटा आया, हो सकता है इंक्रीजिंग में डिजिट ले लिए हो उसने, फिर थ्री आया, फिर फाइव, फिर नाइन, पर यहाँ पर ये आ गया टू वन टू फोर, मतलब कि मेरा इंक्रीजिंग ऑर्डर में तो नहीं है। फिर मैंने आगे देखा, देखो यहाँ तक फिर इंक्रीजिंग में है, नाइन तक, फिर इसने सिक्स ले लिया, पता नहीं क्या कर रहा है। फिर यहाँ पर देखो इंक्रीजिंग में फिर ये ले लिया। देखो इसका लॉजिक बड़ा अच्छा है, क्या लॉजिक कर रहा है ये। जो देखो नंबर है, नंबर की बात कर रहा हूँ, ये नंबर, नंबर के देखो ये आप देखो इन तरीक मतलब कि ध्यान से देखो, इसमें देखो वन थ्री फाइव नाइन, आप ये तीनों चारों देखेंगे ना तो आपको डिजिट पता चल रहे होंगे। पहले तो आपको डिजिट पता होने चाहिए, ओड क्या होते हैं, इवन क्या होते हैं। देखो ओड मतलब कि जो डिजिट मतलब कि इवन है, इवन डिजिट की बात कर रहा हूँ जो दो से पूरा पूरा डिवाइड हो जाए, पूरा डिवाइड होना चाहिए, डेसिमल में नहीं आना चाहिए। और इवन का मतलब जो दो से पूरा पूरा डिवाइड ना हो, डेसिमल में आए। तो देखो पहले ये क्या कर रहा है, इससे यही बनाया ना, देखो सर्कल कर रहा हूँ। तो देखो पहले ओड नंबर तो है, देखो वन थ्री फाइव नाइन, ये ओड नंबर इंक्रीजिंग में लिए, फिर टू फोर लिया, देखो टू फोर इसमें है, ये फिर क्या कर रहा है, फिर इंक्रीजिंग में, मतलब कि क्या कर रहा है इस स्टेप के अंदर जो सामने वाला नंबर है इसको ले लेते हैं, इसको उसके ऑड डिजिट, डिजिट की बात कर रहा हूँ, ऑड डिजिट को पहले इंक्रीजिंग में ले लिया, फिर जो रिमेनिंग बचे हैं, रिमेनिंग क्या बचे होंगे, इवन ही बचे होंगे, फिर उनको इंक्रीजिंग में ले लिया। देखो क्रॉस वेरीफाई करो, eight three five seven four six है, देखो इसके में से ऑड मतलब कि ऑड क्या कौन कौन से नंबर है जो दो से पूरे पूरे डिवाइड ना हो। देखो तीन भी है, पाँच है, सात है, तो तीन है ना, तीन पाँच सात, तो देखो सबसे पहले ऑड में तो तीन पाँच सात ही आएगा, और फिर जो बचा देखो इवन का देखो फोर सिक्स एट इंक्रीजिंग में, यहाँ पर देख सकते हो वन थ्री फाइव यहाँ तक ऑड है, यहाँ तक इवन है, मतलब कि ऑड को इंक्रीजिंग में ऑर्डर लिया, इंक्रीजिंग लिया फर्स्ट, उसके बाद जब मतलब कि हाँ ऑड को ही है ना, ऑड को इंक्रीजिंग में, उसके बाद इवन को इंक्रीजिंग में, यहाँ पर चेक करूँ थ्री सेवन नाइन ऑड हैं तीनों, इनको इंक्रीजिंग में, फिर जो बचे हुए हैं इवन उनको इंक्रीजिंग में, सारे चेक कर लो, ऑड यहाँ तक, फिर इवन, ऑड यहाँ तक, ये देखो नाइन तक है ऑड आपके, फिर आपका इवन। तो मतलब क्या बनाया इसने स्टेप ने, काफ़ी अच्छा स्टेप था। देखो थर्ड स्टेप तक ही पहुँचे अभी हम, कि क्या कर रहा है, जो डिजिट है, डिजिट की बात कर रहा हूँ, उनके जो इवन डिजिट है, इवन नहीं ऑड, उसको इंक्रीजिंग में लिया। उसके बाद ये क्या कर रहा है, ई मतलब कि पहले ऑड को इंक्रीजिंग में, फिर उसके बाद इवन को इंक्रीजिंग में, ये स्टेप है। अब देखो क्या है, अब मेरा स्टेप तीन हो गए, फोर पे जाएंगे तो मैं अगेन नंबर काउंट करूंगा, एक दो तीन चार पाँच छः हैं देखो, और यहाँ पर कितने नंबर है, एक दो तीन, मतलब छः से छः बन रहे हैं, एक से एक। तो फिलहाल मैं मान लूँगा जो लास्ट का नंबर है मतलब सामने वाला ही बन रहा है, तो मानना पड़ेगा ऐसे। अब देखो मैं डिजिट रिपीटेड देखूंगा इसमें, इसमें कितने, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच डिजिट हो गए। इसका मतलब क्या है, हो सकता है कोई इसने डिजिट रिमूव कर दिया हो फर्स्ट या कोई फर्स्ट जैसे हमने करे थे लास्ट में। मगर देखूंगा इसमें देखो थ्री आ रहा है, थ्री नहीं आ रहा, सेवन आ रहा है, नहीं आ रहा, नाइन आ रहा है, नहीं आ रहा, टू तो आ रहा है, फोर आ रहा है, नहीं आ रहा, और फोर आ रहा है ठीक है, सिक्स नहीं भी नहीं आ रहा। तो मैं देखूंगा ये थ्री सेवन नाइन ये कहीं पर रिपीटेड है, देखो रिपीटेड तो होगा नहीं क्योंकि कोई ना कोई एक डिजिट आपका रिमूव हुआ है। देखो इसमें थ्री है ठीक है, सेवन है, सेवन नहीं है, ये भी गलत हो गया, थ्री है देखो सेवन नहीं है, इससे ये भी नहीं बना, हो सकता आगे पीछे लियो, थ्री है सेवन, देखो थ्री तो है सेवन नहीं है, थ्री भी नहीं है इसमें, तो इसमें थ्री है सेवन नहीं है, मतलब ये तो मेरा लॉजिक फेल हो गया कि इससे शायद एक का डिजिट रिमूव करके इसने आगे पीछे लिख दिया। अब देखो क्या करना है, इसका लॉजिक बहुत ही अच्छा लॉजिक है। देखो इसी नंबर से इसको लो, आपको ये नंबर अगर अच्छी तरह से नज़र आ रहा हो, देखो मैंने जो सर्कल में लिया है three seven nine two four six, इस तरीके का मैंने नंबर मतलब कि आपको ना दो में या तीन में मतलब करवाया है। देखो क्या करता है, इसमें डिजिट का मल्टीप्लाई करा गया, देखो ध्यान से देखो इक्कीस लिया, देखो सात या इक्कीस, मतलब फर्स्ट टू डिजिट का मल्टीप्लाई करके लिख दिया, फिर नेक्स्ट टू डिजिट नौ दूनी अठारह लिख दिया, फिर छः दूनी चौबीस। अब और चेक करते हैं, देखो सब में वन इंटू थ्री करोगे तो थ्री आएगा, फाइव इंटू नाइन का आएगा फोर्टी फाइव लिख दिया, फिर टू इंटू फोर एट। आप यहाँ चेक कर लो, सारे चेक करने हैं आपको, ये है ना, देखो इससे एक दो तीन से देखो एक दो तीन बचा हुआ ये वाला है, सात पंजे पैंतीस, नौ दूनी अठारह, चार दूनी चार अट्ठे बत्तीस। तो मतलब क्या कर रहा है, इसका लॉजिक है पेयर ले लिए, मतलब इसमें छः डिजिट है, छः डिजिट में से दो दो के पेयर ले लिए और पहले दो को मल्टीप्लाई करके जो आता है लिख देता है, चाहे एक में आए चाहे दो दो में आए। फिर इसके देखो नेक्स्ट के देखो दो को मल्टीप्लाई करके लिख देता है, देखो ये वाला नंबर है ना, हाँ, तो उसको लिख देता है। फिर लास्ट के दो, मतलब देखो इसमें चेक करते हैं, दो दो का पेयर बनाया, देखो फर्स्ट टू को मल्टीप्लाई करते हैं, सात दिया दस ट्वेंटी वन आएगा लिख दिया, फिर नौ दूनी अट्ठारह देखो लिख दिया, फिर क्या है अठारह तक हो गया ना, देखो हाँ यहाँ तक हो गए दो दो का, और फिर देखो छः दूनी चौबीस। तो ये हमारा काफ़ी अच्छा स्टेप था इस तरीके से, मतलब कि पेयर बनाए इसने टू टू के, और जो पहले दो मल्टीप्लाई करा उसका रिजल्टेंट लिख दिया, फिर नेक्स्ट का लिखा, फिर इसका। तो ये हमारा इस तरीके से फोर्थ स्टेप होता है। अब देखो लास्ट स्टेप में चलूँगा, देखो लास्ट स्टेप में अगेन काउंट करूँगा नंबर कितने हैं, छः हैं, और देखो इधर कितने हैं, छः हैं, तो मतलब एक से एक बना होगा, वही मानूँगा रूल में, इससे यही बनाया गया, मतलब इससे यही। देखो जब भी नंबर देखो यहाँ पे चार डिजिट में है और दो में है, तो इसमें पता है क्या लॉजिक होता है। देखो इसमें सबसे पहले लॉजिक चेक करना होता है, क्या पता है इसने एडिशन करके लिख दिया हो। देखो ऐड ऐड करो three four five eight, three plus seven कितना, मतलब थ्री प्लस फोर कितना होता है सेवन, और सेवन प्लस फाइव कितना होता है ट्वेल्व, और ट्वेल्व प्लस एट कितना होता है ट्वेंटी। देखो आ गया। तो मतलब इसका लॉजिक ये होगा, सारे डिजिट का एडिशन करके इसने लिख दिया। अब मैं देखो लास्ट का चेक कर लेता हूँ, आप सारे चेक करना। देखो two one one eight two four, देखो टू वन वन कितना हो गया फोर, और एट जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व, और इसमें एट जोड़ोगे तो एटीन। चेक हो गया। तो इस तरीके से आपको सारे चेक करने। देखो अब मेरे के सारे के सारे स्टेप मिल गए। जैसे ही मुझे सारे स्टेप मिलते हैं तो मैं इनपुट में अप्लाई कर दूंगा सारा। ये देखो ये मेरा यहाँ पर देखो इनपुट था, इससे मैंने पूरा का पूरा आपको ये खुद बनाना पड़ेगा। देखो ये मैंने यहाँ पर ये बना दिया। क्या करा था देखो आपको पता होगा, याद होगा, रिवर्स में लिख दिया था, ये लेफ्ट टू राइट है ना, फिर राइट टू सारे लेफ्ट लिख दिए, मतलब लेफ्ट वाला राइट वाला लेफ्ट में आ जाएगा, सारे इन, इनका ऑर्डर चेंज कर दिया। यहाँ पर फोर आया, सेवन आया, फोर आया, थ्री आया, इस तरीके से पहला स्टेप बन गया। इसमें क्या करा था, इसमें आपको याद होगा, देखो इसमें देखो पूरे नंबरों को ले लिया था, नंबर को इंक्रीजिंग में लिया था ना। हाँ देखो पूरे नंबर को इंक्रीज, छोटा नंबर पहले, मतलब ये देखो एक मिनट, छोटा नंबर है, फिर उसके बाद सबसे बड़ा। थर्ड स्टेप में क्या करा था, थर्ड स्टेप में देखते हैं, देखो आ, क्या करा था इसके अंदर, याद है कुछ लिखना, इसलिए मैं कहता हूँ साथ के साथ बना ले करो इनको, या फिर लिख ले करो। तो मैंने तो लिखे नहीं है, तो देखता हूँ मैं इसके अंदर सेकंड से थर्ड में क्या करा था इसने। हाँ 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 याद आ गया, ऑड डिजिट, मतलब कि ऑड डिजिट पहले इंक्रीजिंग असेंडिंग में, फिर कि उसके बाद इवन वाले असेंडिंग में, ठीक है। मतलब इसमें ऑड डिजिट है जितने उनको पहले लिया, वो भी असेंडिंग ऑर्डर में, फिर इवन बचे हुए को लिया, फिर असेंडिंग में ये बन गया। फिर इससे ये वाला बनाया था तो क्या था, पेयर करे दो दो के, उनका मल्टीप्लाई करके लिख दिया, लास्ट में एडिशन। तो ये हो गए। देखो अब ये क्वेश्चन हो गए, तो इस पर देखो मतलब ये बना दिया, इससे क्वेश्चन पूछता है किस तरीके के क्वेश्चन होंगे। देखो पहला पूछा गया है, what is the difference between third number from left, ऐसे लिखेंगे third from left in step two and second number from right fourth step. मतलब देखो डिफरेंस है, डिफरेंस का मतलब है बड़े वाले में से छोटे को माइनस करना पड़ेगा। तो देखो ये मैंने लिख दिया थर्ड फ्रॉम लेफ्ट सेकंड। अब मैं जाऊंगा third from left second, third from left second step, यही है ना, कितना है four eight five nine two three, यही है। अगले पे चलेंगे, देखो third from left second, second from right fourth step, fourth step पे जाओ और सेकंड राइट, राइट यहाँ से काउंट होगा, क्या है एटीन ट्वेंटी फोर, इनका डिफरेंस लेना है ना, देखो डिफरेंस ले लो आप, डिफरेंस आपको मिल जाएगा इसका। ये तो माइनस करना है तो इसमें से लास्ट में नौ बचेगा, नौ कहीं आ रहा है, देखो इसमें नौ ये वाला आ रहा है, तो देखो आप पूरा कर लेना इसको, मैं यहाँ पर देखो पूरा करोगे ना, ये इसको माइनस करोगे, माइनस तो कर लोगे, यहाँ पर फिर अगेन क्या आएगा, फिर नौ आएगा, तो नौ नौ वाला है, आप पूरा चेक करना, नन ऑफ द वो है ना, नन ऑफ दीज भी है, तो पूरा चेक करना, इसमें ये वाला आंसर आएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन, मतलब हाँ ठीक है। अगला देखो क्या है, सेकंड वाले में क्या है, which of the following number, number की बात कर रहा है, थर्ड फ्रॉम राइट, इस तरीके से लिखना इन स्टेप फाइव, ये तो ईजी है, मतलब थर्ड फ्रॉम राइट कर लो फाइव स्टेप में, फाइव हमारा राइट राइट ही था, देखो ये वाला, देखो राइट है ना थर्ड, एक दो तीन, ट्वेंटी एट होना चाहिए, ये देखो थर्ड ही था ना, हाँ ट्वेंटी एट कहीं दिया नहीं दिया तो नन ऑफ द वो कर देना, इसमें ट्वेंटी एट अवेलेबल नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या बोल रहा है, what will be come when the number which is second from right, ऐसे लिखेंगे second from right in step four, इस तरीके से लिखोगे तो देखो ये मैंने स्टेप लिख दिया सेकंड फ्रॉम राइट, कभी गलती नहीं होगी। डिवाइडेड बाई, मैं डिवाइड करूंगा number which is second from left, second from left in step final, मतलब फाइनल मतलब कि जो भी फाइनल होगा पाँच है, तो देखो सेकंड फ्रॉम लेफ्ट चौथे को, सेकंड फ्रॉम राइट पांचवा को, आठवें वाले को कर दूंगा। देखो याद रखना राइट है ये लेफ्ट है, देखो फोर्थ पे जाऊंगा, यहाँ पर इसको इरेज कर लेते हैं, हाँ ये देखो फोर्थ में ना सेकंड फ्रॉम राइट इधर ही करोगे, पैंतीस अठारह चौबीस, इसको डिवाइड करो, किससे करना था, सेकंड फ्रॉम राइट से करना था क्या, देखो आपके सामने होगा तो ये, ये मेरे को बार बार स्लाइड आगे पीछे करनी है, हाँ लेफ्ट से सेकंड था ना फोर्थ स्टेप में, और सेकंड से इसको बाईस से डिवाइड करना, जब इसको बाईस से डिवाइड करोगे तो कोई एक आएगा पहले तो, तो देखो आप इसको कर लेना, देखो इसको करोगे ना तो आपका जो भी आंसर आएगा इसको कर लेना, नन ऑफ द वो ये देखो जो भी आएगा यहाँ पर कर लेना, डिवाइड करके ये आएगा। देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या है, what is the sum, sum पूछ रहा है second number from left in step two, sum करना है addition, and fourth number from right step three, देखो सेकंड लेफ्ट सेकंड में, फोर्थ राइट थर्ड में, सेकंड लेफ्ट सेकंड में यही था ना, फोर्थ राइट फोर्थ में ऐसे ही था शायद, यहाँ पर देखो लास्ट में क्या आ रहा है, नौ। आप इसको ऐड करोगे ना, ऐड कर लेना इसको, जो भी एडिशन है एडिशन है, देखो इस तरीके से आ जाएगा। ये कर लेना, ये थर्ड में था शायद, इसलिए देखो देख लेना। तो इस तरीके से देखो ये क्वेश्चन है, देखो इसमें चार ही क्वेश्चन पूछे गए थे। और अगेन आपने देखा ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन था। ईजी कैसे था देखो, अभी तक हमने फोर्टीन क्लासें करी हैं और सारे के सारे लॉजिक हम पढ़ चुके हैं, मैंने सारे कॉन्सेप्ट क्लास में भी करवा दिए थे। और बाकी देखो अब इसकी फिफ्टीन है, अब इसकी जो भी क्लास होगी सिक्सटीन होगी उसमें मिलेंगे। देखो क्या करना है आपको, देखो इसका पीडीएफ चाहिए आप तो ये पीडीएफ Telegram channel का नेम है जो अंडरलाइन करा है, यहाँ से कर लेना। और देखो YouTube चैनल का नाम भी सेम है, आप इसको ज्वाइन कर लेना। और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि वीडियो की रीच पहुँचे। और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल पे प्रेस कर देना ताकि वीडियो का अपडेट आपको जो भी अपडेट आएंगी मैं मिलता रहे, मतलब कि जो भी नेक्स्ट वीडियो आएगी। तो देखो इस क्लास को तो यहीं एंड करेंगे, जो भी नेक्स्ट क्लास है सिक्सटीन है उसमें फिर मैं आपको मिलूंगा एक अच्छे क्वेश्चन के साथ। क्वेश्चन नंबर मतलब जो सिक्सटीन क्लास नंबर होगी machine input output की।